हेलो दोस्तों, welcome back at Formula Based Trader, a journey of learnings to excel your earnings. तो शुरू करते हैं आज की क्लास Technical Analysis निफ्टी का, फिर बैंक निफ्टी का। जो नए लोग हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और टेलीग्राम पे ज्वाइन करना है तो आप कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना। सबसे पहले तो सॉरी है आप लोगों को कि हमने एक वेबिनार करा था मुहूर्त ट्रेडिंग के दिन, बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी ज्वाइन के लिए, पर सीट्स लिमिटेड थी और कुछ लोग ही ज्वाइन कर पाए थे। और उससे बड़ा दुख है मेरे को कि बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया और उसके बाद में वेबिनार में वो आए नहीं। ये गलत चीज है, अगर नहीं तो आपकी जगह पे कोई और नीडी आ सकता था जो सीख सकता था। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी सब लोगों के लिए, जो आए थे वो कमेंट करके बता देंगे आपको। जब निफ्टी, बैंक निफ्टी ओपन हुआ, हमने टॉप से Sell किया। रीजन क्या था उसका? रेजिस्टेंस के ऊपर था, डाउनफॉल हुआ, हम एग्जिट हुए 19,510 पे, जिन्होंने करंट वीक एक्सपायरी का ट्रेड लिया हुआ था। 511 से अपसाइड के लिए ट्रेड प्लान करा, एग्जैक्ट फर्स्ट कैंडल पे ही। रीजन क्या था कि आपको एक घंटे के लिए मार्केट खुल रही है। यहां पे अगर आपको ध्यान हो तो हमारी यहां पे क्या था, ये आप लोगों के साथ भी डिस्कशन का पार्ट था। 511 जो था वो एक सपोर्ट थी और रेजिस्टेंस थी डाउन साइड के लिए, हाई चांस ऑफ रिवर्सल था यहां पे। तो मार्केट अगर इससे ओपन हो रही है इसके ऊपर तो सपोर्ट लेगी पर्टिकुलर डे के लिए। मार्केट ने सपोर्ट लिया, यहां से हमने अपसाइड के लिए प्लान करा, एग्जैक्ट इस कैंडल पे एग्जिट हो गए और मुहूर्त ट्रेडिंग का ट्रेड यहां पे खत्म होता है इतने पार्ट में। बट फिर था हमारा Positional Trade, जो ट्रेड हमारा कंटिन्यू था। नेक्स्ट बीटीएसटी प्लान किया था हमने कि हम इसको बीटीएसटी करेंगे, नेक्स्ट डे इसमें से एग्जिट होंगे। आप देख लो मोर देन 100 पॉइंट का आपको मूव दिया, वन साइडेड। हमारे प्लान बिल्कुल सॉर्टेड थे। बहुत सारे हमने स्टॉक डिस्कशन का पार्ट थे, जिसमें से सबसे हॉट टॉपिक था हमारा मुहूर्त ट्रेडिंग में इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो डिस्कशन का पार्ट था, यस बैंक। यस बैंक को कोई नहीं पूछता, कोई नहीं पूछता था। लोग कमेंट करेंगे प्लीज जो आप उस दिन मुहूर्त ट्रेडिंग वाले वेबिनार में थे कि इसको एज अ मुहूर्त ट्रेडिंग, एज अ इन्वेस्टमेंट हम इसमें प्लान करेंगे। मार्केट ने सेम डे जो मूव दिया दिया, इतना बड़ा टावर बना। This is the power of learning. इसको कोई नहीं पूछ रहा, पूरी यूट्यूब पे कोई इसके बारे में बात भी नहीं करना चाहता। हमारा इसके बारे में डिटेल डिस्कशन हुआ है, फ्यूचर प्लान कहां तक ये जा सकता है। बात कर लेते हैं कल की मार्केट की कैसी, कैसी रहेगी। और हाँ, masterguide सीरीज चल रही है, आप देख रहे होंगे, उस सीरीज के 5-6 लेसन ऑलरेडी यूट्यूब पे हैं। अभी जो नेक्स्ट सेशन आने वाला है वो है आपके लिए ट्रेड कैसे इनिशिएट करने हैं आप लोगों ने, तो उसका फायदा आपको तभी होगा जब आप प्रीवियस क्लासेस को कंप्लीट करेंगे यूट्यूब के ऊपर। और जिसको फॉर्मूला सीखने हैं, Deep learning करनी है, आपके पास बहुत अच्छा मौका है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, व्हाट्सएप पे स्क्रीनशॉट भेजिए। लोग अपनी ट्रेडिंग जर्नी को चेंज कर रहे हैं, आप भी कर सकते हो। तो अब बात करते हैं इधर डिटेल डिस्कशन के लिए निफ्टी में मार्केट क्लोज कहां पे हुई है, 19,443 पे निफ्टी क्लोज हो रहा है एग्जैक्ट सपोर्ट के ऊपर। अगर मार्केट यहां से अप ट्रेंड शुरू करता है, जो आपको ट्रैप करने के लिए बिल्कुल करेगा, करना भी चाहिए इसको, तभी अच्छा गिरेगा, ठीक है। अप साइड के लिए ट्रेंड शुरू करता है तो आपके पास में एक टारगेट है 19,471, 471 से ऊपर अगर क्रॉस करता है तो अप साइड के लिए आपके पास में है 19,490। 490 को ब्रेक करेगा 500 के पास से, यहां से एक लिक्विडिटी जोन बन रहा है, यहां पे मार्केट इस टॉप को ब्रेक करने के बाद में एक शार्प फॉल दे सकती है, जिसकी पॉसिबिलिटी हाई है। पॉसिबिलिटी है। ट्रेड आपने कैसे करना है, लेवल टू लेवल। अपसाइड के लिए मैं बात कर रहा हूं 19,511 वेडनेसडे के लिए यहां तक मार्केट आ सकती है टेस्ट करने के लिए, और इस पर्टिकुलर एरिया से रिजेक्शन का हाई चांसेस हैं। ये सिर्फ हम वेडनेसडे के लिए बात कर रहे हैं जिस दिन Bank Nifty की एक्सपायरी है। शार्प फॉल कहां तक, इस लेवल तक 19,429 तक। और अगर आपको याद हो बहुत पहले का एक सिनेरियो था 19,435 के नीचे 200-300 का फॉल, वो हिस्ट्री थी, वो फॉल आया था। अब क्या पॉसिबिलिटी है, मार्केट अगर इसको ब्रेक करती है 19,437 को, तो आपको एक लेवल दिखा सकती है 19,415 का। 15 के आसपास से एक चांस है कि मार्केट यहां से अपसाइड का रिवर्सल दे। मैं आपको ट्रेड करना सिखा रहा हूं कि यहां जैसे एक लिक्विडिटी ग्रैब करके, क्योंकि यहां सपोर्ट बना रखी है इसने एक, यहां से रिवर्सल के चांसेस हैं अपसाइड के लिए 19,460 तक एक ट्रेड बन सकता है आपका अपसाइड के लिए। और अगर इस हडल को ब्रेक करके मार्केट 10 मिनट सस्टेन करता है, 10 मिनट्स अगर सस्टेन करता है 19,411 के नीचे, तो आपके लिए डाउन साइड के लिए टारगेट बनता है 19,365। 365 को ब्रेक करता है तो 19,353। मार्केट को अभी डाउन साइड के लिए आना है, 320 तक मैं कल वेट करूंगा। अप साइड के लिए मेरा सिर्फ इतना है, अगर अप साइड के मूव के लिए मार्केट चली तो यहां पे हडल है, यहां पे मार्केट के लिए रिजेक्शन पेंडिंग है, यहां से लिक्विडिटी ग्रैब करके डाउन साइड के लिए आ सकती है।
अगर Market को फर्दर बड़ा मूव देना होगा तो Market साइडवेज रह सकती है वेडनेसडे को इस लेवल के अराउंड ही 19,511 से लेके 19,411 के बीच में Market साइडवेज रह सकती है बड़े फॉल के लिए। अगर Market 19,511 के ऊपर क्लोज होती है कल तो अपसाइड के लिए 800 तक के रैली रेडी है। अगर Market 19,411 के नीचे क्लोज होती है तो आपके लिए डाउन साइड के लिए रीटेस्ट के लिए Market तैयार है, जो हमारा अभी लेवल पेंडिंग है। वेडनेसडे के लिए Market को ये लेवल ब्रेक करना जरूरी है 19,411, फिर आपको डाउन साइड के लिए अच्छे खासे टारगेट है 19,270, 320 के बाद में 19,260, इसको ब्रेक करेगा तो फॉल है, अच्छा खासा फॉल है डाउन साइड के लिए। फिर आप होल्ड कर सकते हो डाउन साइड के लिए पुट की पोजीशंस कब 320 के नीचे क्लोज होने के बाद में Market अगर मान लिया एग्रेसिव मूव आना है 320 के बाद में टू थ्री हंड्रेड पॉइंट का डाउन मूव है पेंडिंग। जो सब बोल रहे हैं लाइफ टाइम हाई 21,000 जाएगी, बिल्कुल जाएगी, 100% जानी है। और ये हमारे डिस्कशन का पार्ट भी था प्रीवियस वीडियोस में। बट अभी Market एटलीस्ट एक रीटेस्ट के लिए डाउन साइड में जाएगी। मैं आपको थोड़ा सा डे वाले चार्ट पे थोड़ा सा समझा देता हूं जो सिनेरियो बना रखा है Market ने। Market कैसे चलती है, up side down, up and down, up and down, then up. अब ये क्या है, डाउन। आपको क्या दिख रहा है, सारी Market बुलिश है कि बुलिश हो रही है भैया, हम जा रहे हैं टॉप लगाने के लिए 21,000 ऑल टाइम हाई लगाने के लिए। अरे हम भी जाएंगे, बट अभी रुको, अभी Market को एटलीस्ट मेरे को क्या दिखा रही है कि Market को रीटेस्ट के लिए आना है, रीटेस्ट के लिए आएगी, फिर हम ऊपर का प्लान कर लेंगे, ठीक है। रीटेस्ट के लिए हम वेट करेंगे, ये नहीं पहले हमारा लेवल ये है 19,188, इसको ब्रेक करेगा, देन हमारे लिए डाउन साइड के लिए पेंडिंग क्या है 19,830 का, 838 से वापसी गई थी Market, 830 का रीटेस्ट के लिए एक रीटेस्ट बनता है Market का, तो हम वेट करेंगे, कोई अभी Positional Trade नहीं ले रहे हैं। ये मेरा ऑब्जर्वेशन है और आपको पता है कि अगर हम जुलाई में 19,980 से गिरने के लिए बोल सकते हैं और सितंबर में जब Market 20,223 थी तब वहां से हम 18,830 तक का टारगेट सोच सकते हैं, तो हम 21,000 भी सोचेंगे, बट सोचने के लिए हमें मौका दो, हमें रीटेस्ट चाहिए एक Market को 18,830 तक का एक रीटेस्ट चाहिए, हम उस रीटेस्ट का वेट करेंगे। अभी हम छोटे-छोटे ट्रेड ले रहे हैं, हमें पैसा कैसे कमाते हैं आपको मैंने बता रखा है, इसी के ऊपर नेक्स्ट सीरीज का वीडियो आ रहा है। हमारे फॉर्मूलाज पूरे पैटर्न और कैंडलस्टिक चार्ट्स पे होते हैं, तो अगर आपको लर्न करना है ना, Market मौके दे रही है, आपके पास चांस है, सीख लो।
यूट्यूब पे सीरीज आ रही है उसको फॉलो करो, और लोग अपनी लाइफ चेंज कर रहे हैं सीख के, आप भी कर सकते हो। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की, जिसकी एक्सपायरी है। एग्जैक्ट इस पॉइंट से हमने मुहूर्त ट्रेडिंग वाले दिन शॉर्ट किया था और हमारा टारगेट था हमें एटलीस्ट 300-400 का डाउनफॉल चाहिए तब हम एग्जिट करेंगे। बीटीएसटी हुआ था उस दिन, बीटीएसटी हुआ था। रिजल्ट क्या है, मार्केट ने आपको ऑलमोस्ट 400 पॉइंट दिए, काउंट कर लेना, ठीक है। और जिन्होंने इनिशिएट किए होंगे ट्रेड वो कमेंट करके आपको बता भी देंगे। बैंक निफ्टी क्लोज हुआ है 43,891 के ऊपर, यानी कि 900 के अराउंड। इस सपोर्ट के ऊपर अगर 15-20 मिनट सस्टेन हुई मार्केट, 43,900 के ऊपर अगर सस्टेन होता है बैंक निफ्टी, तब एक अपसाइड का मूव आ सकता है। अगर बैंक निफ्टी 43,850 के नीचे ट्रेड करता है और वहां पे टाइम स्पेंड करता है 10 से 15 मिनट, देन आपके लिए डाउन साइड के लिए टारगेट है 43,700, 700 को ब्रेक करता है 43,567, और मार्केट ने अगर आपको क्लोज दिया 43,570 के नीचे, देन मार्केट आपको डाउन साइड के लिए 500-600 पॉइंट और डाउनफॉल के लिए रेडी है। और जैसे मैंने बैंक निफ्टी में कहा, बैंक निफ्टी में भी सेम है। अगर बैंक निफ्टी ने 43,283 के नीचे फॉल दिया और मार्केट बाई चांस सस्टेन हो गई 10 से 15 मिनट, तो आपके लिए ये कल हो या परसों हो, मैं डेली वीडियो शेयर करता हूं, बट ये मेरे को दिख रहा है तो मैं आपसे अभी शेयर कर रहा हूं। हो सकता है एक ही दिन में फॉल आ जाए इतना बड़ा, तो आपको पता तो होना चाहिए। 43,280 के नीचे अगर मार्केट 15 मिनट सस्टेन होती है तो आपके लिए बहुत बड़ा, यानी कि एक ही दिन में 500 टू 600 पॉइंट का डाउनफॉल आ सकता है। वन गो में आपको ये डाउनफॉल मिल सकता है। ये बहुत दूर की बात बोल दी, पर ये सिनेरियो बने हुए हैं अभी। वेडनेसडे को एक्सपायरी के दिन 43,850 के नीचे सस्टेन होता है, तब आपके लिए टारगेट है 43,700, 700 को ब्रेक करेगा, देन 43,572। यहां पे, अ, सपोर्ट लेके लोगों को ट्रैप करके रिवर्सल के चांसेस हैं। काफी अच्छी बड़ी रेंज है बैंक निफ्टी के लिए। अगर इसको ब्रेक करके सस्टेन हुआ तब डाउनफाइट, डाउनफॉल है, बट जिस हिसाब से डाटा है फिलहाल के लिए मेरे को लग रहा है कि मार्केट इस एरिया में थोड़ा हॉल्ट लेगी। 43,974 से लेके 43,500 के बीच में 400 पॉइंट का एक रेंज है, इस रेंज में रह सकता है। अगर रेंज को ब्रेक करके मार्केट वेडनेसडे को 43,974 के ऊपर सस्टेन करता है, तब आपको 44,133 तक का टारगेट अपसाइड के लिए मिल सकता है।
और बाई चांस क्लोज कर देता है इसके ऊपर तो 44,500 तक के टारगेट हैं। बट अगेन एक रीटेस्ट का हम वेट करेंगे, अभी पेंडिंग है, एक डाउनफॉल एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं। सो कल के लिए रेंज है हमारे पास में, ये एक रेंज मार्केट इस रेंज के बीच में रह सकती है और उसके बाद में नेक्स्ट वीक अगर इसके आसपास क्लोज हुआ देन डाउनफॉल एक्सपेक्टेड है जो हमारा है ही है, और नेक्स्ट वीक के लिए फिर थर्सडे को प्लान कर लेंगे। इसके ऊपर अगर क्लोज होता है 43,974 के ऊपर देन हम बुलिश हैं अपसाइड के लिए। सो इतना रखते हैं वीडियो में, सब्सक्राइब कर लेना गाइस, लाइक कर देना और कमेंट कर दिया करो, मेरे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं। Bye bye.